हे विनर्स, इस 10-20 रुपए की फ्री जैसी fitkari के इतने अमेजिंग रिजल्ट्स होंगे ये किसी ने नहीं सोचा था, जो दुनिया में कई हजारों रुपए के प्रोडक्ट्स में भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे, जो कि मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया था। लाखों लोगों ने इसको पसंद किया और कहा कि मैं इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊं कि कैसे इस fitkari से बनने वाली भस्म, Saphtica Bhasma जिसको कहा जाता है, वो कई बीमारियों को ठीक करने में यूज होती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि इसको किन किन डिजीजेज में रामबाण दवा कहा जाता है, इसको कैसे बनाया जाता है, कैसे लेना है, क्या-क्या सावधानियां बरतनी है और किनको ये नहीं लेना है और क्यों कई लोगों को इसको लेने से पहले अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर को कंसल्ट करना है। इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहना ताकि आप इसका अपनी सेहत के लिए मैक्सिमम बेनिफिट ले पाओ। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं ये चाहता हूं कि आप ये कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या ये जो fitkari वाला वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, क्या इस fitkari ने आपकी जिंदगी में कोई वैल्यू ऐड की ये 10-20 रुपए के पत्थर ने? और अगर ऐसे कमेंट्स मिलते रहते हैं ना तो मेरा भी उत्साह बढ़ता है, एनर्जी बढ़ती है, मोटिवेशन मिलती है कि ऐसी चीजें मैं लगातार आपके साथ शेयर करता रहूं और आपका एक कमेंट मुझे भी हैप्पीनेस और ऊर्जा से भर देता है। इस fitkari से बनने वाली ये Saphtica Bhasma, जिसको Shubhra Bhasma भी कई जगह पर कहा जाता है, Tuvari Bhasma भी कहा जाता है, jisko kai ayurvedic scriptures me chamatkaar jaisa maana jaata hai, kai beemariyon ka kaal कहा गया है इसको। And this is a classical ayurvedic proprietary medicine जिसको Alum या fitkari से बनाया जाता है, जो मैंने अभी आपको दिखाया। इसकी powerful homeostatic, anti inflammatory, antiseptic, antibacterial, astringent properties के कारण इसको ओरल केयर यानी मुंह और दांतों की कोई भी प्रॉब्लम हो, स्किन केयर हो, स्किन ब्यूटिफिकेशन हो, बॉडी डिओडोरेंट हो और हेयर केयर के लिए एक्सटेंसिवली यूज किया जाता है, जो मैंने डिटेल में आपको आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया था। तो आयुर्वेद में चिकित्सा के लिए fitkari या Purified Potash Alum का यूज बहुत पुराने टाइम से किया जाता रहा है। रस तरंगिनी में इसे पित्त कफ नाशक कहा गया है। चरक संहिता में भी इसके लिए काफी you know important place इसको दिया गया है। एक ग्रंथ है रत्न समुच्चय जिसको कहा गया, इस ग्रंथ में इसे तुवरी कहा गया है और इसकी तुलना पारस पत्थर से की गई है। तो अब आपके साथ शेयर करता हूं कि किस चैलेंज में आप ये भस्म ले सकते हैं। सबसे पहले तो ये कफ, जो Saphtica Bhasma है ना, वो शरीर से कितनी भी पुरानी कफ हो, खांसी हो, उसको सुखा देता है। pneumonia हो, Tonsillitis हो, bronchitis हो, किसी को किसी भी तरह का ब्लीडिंग डिसऑर्डर हो, चाहे, अ, menorrhagia हो, जो you know menstrual bleeding होती है जो 7 दिन से ज़्यादा कई फीमेल्स में रह जाती है, कई वॉमिटिंग होती है tuberculosis में वो हो, हीमाथेमेसिस हो जो ब्लड में वॉमिटिंग होती है वो हो, बॉडी के किसी भी पार्ट से ब्लड आता हो, तो ये सबसे पावरफुल चमत्कारी औषधि है। ये जो भस्म है इसको चोट पर लगाने से जो अगर कोई किसी भी तरह का घाव हो ना, तो वहां पर जो खून है वो प्रभावित होता है, वो गाढ़ा हो जाता है और उसका एक थक्का जम जाता है, क्लॉट हो जाता है, जिससे कि वो रुक जाता है वहीं पर ब्लड रिसाव होना, जिससे खून की कमी किसी को भी नहीं होती। रेस्पिरेटरी किसी भी तरह के इश्यूज हो, लंग्स रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स हो, कोई भी आईज की प्रॉब्लम हो, लिवर की प्रॉब्लम हो, Specially Jondis में इसको बहुत रामबाण दवा कहा गया है। जो लोग ज्यादा स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं, जिनको यू नो बॉडी में टॉक्सिन्स होते हैं, मुंह के अंदर जिनको प्रॉब्लम्स होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं, जो जिससे लंग्स में टॉक्सिन्स बनते हैं, तो इसको यूज करने से बहुत ज्यादा फायदा उन लोगों को मिलता है। क्रॉनिक डायरिया हो, स्टमक पेन हो, माउथ अल्सर्स हो किसी भी तरह के, स्टमक अल्सर्स हो, लिवर रिलेटेड कोई भी इशू हो, पाइल्स हो, कॉन्स्टिपेशन हो, मलेरिया फीवर में काफी काम आती है, यूरिन की कोई भी प्रॉब्लम हो, किसी भी तरह की टॉक्सिसिटी बॉडी में हो, इन सब के लिए इसको रामबाण औषधि माना गया है। मतलब इतनी सारी चीजें शायद ही मैंने कभी किसी वीडियो में किसी एक औषधि के लिए किसी पर बात की हो। ये ब्लड प्यूरिफिकेशन का एक बहुत बड़ा एजेंट है। अब देखो, जो हमारी बॉडी है ना, ये कभी भी रेस्ट नहीं करती है, हमेशा हमारा ब्लड इसमें रेगुलरली सर्कुलेट सर्कुलेट करता रहता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है, जैसे कि ट्रांसपोर्टिंग ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स और जो हार्मोन्स होते हैं उनको हमारे different different cells and tissues तक लेकर के जाता है। हमारे बॉडी टेम्परेचर को हमारा ब्लड रेगुलेट करता है। एंटीबॉडीज जो कि किसी भी बीमारी से लड़ती हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स हो, रेड ब्लड सेल्स हो, प्लेटलेट्स हो, उन सबको भी हमारा ब्लड कैरी करता है। कितने भी इन्फेक्शंस हो वो भी ब्लड प्योरीफाई करता है, उनको वेस्ट प्रोडक्ट किडनीज के थ्रू हमारी बॉडी से निकालता है। तो हमारा ब्लड कभी रेस्ट नहीं करता है, it is always circulating. इसलिए हमारे ब्लड को pure and toxic toxic free, toxins free अगर रखना है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लिए, ताकि हमारी बॉडी की जो प्रॉपर फंक्शनिंग है वो होती रहे और हम सभी बीमारियों से बचे रहें। अब आयुर्वेद में ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए एक इनक्रेडिबल फॉर्मुलेशन है जो हमारे ब्लड के डिटॉक्सिफिकेशन में सबसे ज्यादा सपोर्ट करता है, और वो है ये सफ्टिक भस्म, Saphtica Bhasma, जिसको कहा गया है रक्त निवारण औषधि आयुर्वेद में। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि इसको बनाना कैसे है। जो मैंने आपको powder जैसा दिखाया भस्म, ये ऐसा नहीं होता, ये इस तरह की fitkari का पत्थर होता है। इसको कैसे बनाना है, इसको हमने लेना है, इसको धो लेना है पानी से। धोने के बाद इसको साफ कपड़े से क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद इसको हमने किसी लोहे की कढ़ाई में पीस करके डाल देना है। फिर उसको हमने गर्म करना है। तब तक हमने उसको गर्म करना है जब तक कि इसमें से मॉइस्चर निकल ना जाए। तो ये क्या होगा, पहले लिक्विड हो जाएगा, फिर धीरे धीरे ये दोबारा सॉलिड होने लगेगा। इसको हिलाना नहीं है, बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। तो आप अपनी आंच जो गैस की है उसको बंद करके फिर इसको ठंडा होने दो। फिर इसको हमने पीस लेना है। पीसने के बाद इसको जितना बारीक हम पीसेंगे ना उतना अच्छा रहेगा। और इसको एक ऐसे कांच के कंटेनर में, आपके पास कोई जार हो, बॉटल हो, आपकी you know सहूलियत के हिसाब से, लेकिन कांच का हो, उसमें आपको इसे बंद कर लेना है। और ध्यान ये देना है कि ये एयर टाइट हो ताकि इसको हम मॉइस्चर से बचा सकें, इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी ना आए। तो ऐसे जो है हमारी Saphtica Bhasma बनकर तैयार हो जाती है। आप इसको बहुत इजीली घर पर बना सकते हो, लेकिन आप चाहें तो इसको खरीद भी सकते हैं, बाजार से आपको मिल जाएगा। या अगर आपको बाजार से मिलने में दिक्कत होती हो तो अमेजॉन पे बहुत सारे Saphtica Bhasma अवेलेबल हैं। मैंने देखा शायद बैद्यनाथ भी बनाता है, पतंजलि भी बना, पतंजलि का तो एक पाउच आता है, छोटा सा पाउच है, पंद्रह रुपए का सिर्फ पाउच है।
और उसमें से है पांच ग्राम Saphtica Bhasma, लेकिन पांच, पांच ग्राम भी इतनी है कि अगर यू नो उसको हमको ओरली अगर इंटेक करना है तो हमको बहुत मिलीग्राम में इसकी क्वांटिटी को लेना होता है। लेकिन एक चीज और साथ में डिस्क्लेमर की तरह यहां पर आपको बोल करके बता रहा हूं कि इसको लेने से पहले अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर को जरूर कंसल्ट कर लें। तो इसकी मात्रा हमको कितनी लेनी है, इसकी जो क्वांटिटी हम जो इसको ले सकते हैं वो 125 mg से 250 mg तक, 500 mg तक भी हम इसको ले सकते हैं। दिन में एक या दो बार। ये इतना सा होता है बस, ये मतलब अ पिंच ऑफ जिसको बोलते हैं ये वो है। खाने के बाद लेना होता है, दिन में दो बार आप इसको ले सकते हो। इसको शहद के साथ, शक्कर के साथ ही लेना होता है। अच्छा, इसको खाना खाने के बाद ही लेना होता है। दूसरा, ये बहुत लंबे टाइम तक नहीं लिया जाना चाहिए, जैसे मैंने बोला अत्यंत सर्वत्र वर्जते। इसको बच्चों की पहुंच से हमेशा से दूर रखना, ये जो चीज़ है, क्योंकि ये दिखने में चीनी जैसा लगता है और बच्चे इसको चीनी समझ के ना खा जाएं, इसलिए इसको ज़रूर से ज़रूर दूर रखना है आपको। अब इसको किस डिजीज़ में आपको लेना है जहां पर आपको ये बहुत फायदेमंद रह सकती है? सबसे पहले तो कॉन्स्टिपेशन है, या पाइल्स है, या ओवर ब्लीडिंग है, या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, तो एक बनाना आपको लेना है, जो, जो मीडियम या स्मॉल साइज का बनाना होता है, उसको बीच में से ऐसे काट लीजिए। काटने के बाद उसके अंदर इसका एक पिंच ऐड कर लीजिए उसमें पूरे में, और आप उसको इंटेक कर सकते हैं। अब जिसको भी कट्स बॉडी पर लग जाते हैं, कट जहां पर भी है वहां पर इसको घी के अंदर मिक्स कीजिए, इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बन जाएगा, इसको वहां अप्लाई कीजिए। उसके बाद ध्यान से सुनिए, अगर किसी को मुंह में छाले हैं, गम्स की कोई प्रॉब्लम है, ब्लीडिंग प्रॉब्लम है, दांतों की कोई भी प्रॉब्लम है, मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, तो एक कप पानी आप लेंगे, उसमें एक पिंच, हल्का सा पिंच ऐड करेंगे, उससे कुल्ला कर लेना है और फिर उसके बाद मुंह रिंस कर लेना है। अगर दांत में किसी भी तरह का दर्द है, कैविटी है, तो हल्दी लेंगे, उसमें थोड़ी सी भस्म डालेंगे, नमक डालेंगे, सरसों का तेल उसमें डालेंगे, वो मिलाकर के एक पेस्ट बन जाएगा। रात को सोने से पहले उसको मंजन की तरह कर लेंगे, उसके बाद उसको स्पिट कर देंगे, मुंह साफ कर लेंगे और सो जाएंगे। मैं कहता हूं पहले ही बार यूज करने पर अगर आप इसको किसी ओरल केयर के लिए यूज कर रहे हैं तो 30% आराम आपको पहली बार में ही मिल जाएगा। और मैं आपको दावे से ये बात बोलता हूं, मैं इतने कड़क तरीके से बात बोल रहा हूं कि अगर आपने इसको ओरल केयर के लिए रेगुलरली यूज किया ना, यानी आप इसका कुल्ला करते रहे हफ्ते में दो बार भी, इसको ब्रश में डाल करके आप इसकी पेस्ट करते रहे हल्के से, तो आपको कभी जिंदगी में, अगर आज तक कोई कैविटी या कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है तो जिंदगी में कभी डेंटिस्ट के पास नहीं जाना पड़ेगा, दावे से बात बोलता हूं। और इस वीडियो की अगर आप टेस्टिमनीज पढ़ो तो कितनी टेस्टिमनीज ऐसी मिलेंगी जिन्होंने कहा कि हमारी कैविटी खत्म हो गई, हमारा पेन खत्म हो गया। और अगर किसी को भी खांसी है या जुकाम जो है बहुत ज्यादा, कफ शरीर में बढ़ गया है बहुत ज्यादा, तो इसको शहद के अंदर मिला करके लेना होता है। बहुत ध्यान से सुनना, आपकी एज, आपका वेट, आपका वात पित्त और कफ का क्या बैलेंस है, बॉडी का क्या विकार है, बीपी कितना है, शरीर की प्रवृत्ति क्या है, जो भी चैलेंज आपको है जिसको हम बीमारी बोल देते हैं वो कितना है, उसकी इंटेंसिटी क्या है, उसके हिसाब से इसकी मात्रा डिसाइड होती है। और कैसे शहद में लेना है, कैसे आपको इसको शरबत के साथ, किस आयुर्वेदिक शरबत के साथ लेना है, कैसे लेना है, वो सब इतनी सारी चीजों पर जो है डिपेंड करता है। अब अगर इसके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनाए जाएं तो ये लगभग 800 से ज्यादा बनते हैं, you know, सबकी मात्रा और सब चीजों में। तो अगर मैं यहां पर कोई एक चीज बताऊंगा तो लोग उसको जनरलाइज समझकर हर एक इंसान उसी मात्रा में लेना शुरू कर देगा। लेकिन जरूरी नहीं है कि एक 80 किलो का जो इंसान है दूसरा भी 80 किलो और सेम एज का इंसान उसी मात्रा में ही लेगा। हो सकता है उसका शरीर पित्त प्रधान हो, हो सकता है उसका शरीर कफ प्रधान हो, हो सकता है उसके अंदर जो, जो भी चैलेंज वो फेस कर रहा है, pneumonia है, चेस्ट पेन है, खांसी है, उसकी इंटेंसिटी कितनी हो। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका यह है, मैंने आपको इतनी पावरफुल औषधि बताई है, इसको लेने के लिए आपके पास जो भी कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर हो आप उसको कंसल्ट करें। मैं ये कोई ऐड नहीं कर रहा हूं, वैसे आपको बता रहा हूं कि हर शहर में, गांव या छोटी जगह का मुझे नहीं पता, लेकिन आपके डिस्ट्रिक्ट में अगर आप गांव में भी रहते हैं तो आपके डिस्ट्रिक्ट में पतंजलि का स्टोर होता है, वहां पर एक मुझे पता है वहां पर आपको ये पैकेट में मिल भी जाती है और वहां पर एक आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर बैठा भी होता है जो आपको सही जानकारी दे देता है, सलाह दे देता है, क्योंकि गलत तरीके से किसी भी चीज का सेवन किया जाए वो हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होता। जहां तक मैंने जितने भी स्क्रिप्चर्स पढ़े या मेरा एक्सपीरियंस या मैंने जितना भी इसके रिसर्च को देखा, वहां पर यही पाया कि अगर इसको बहुत हल्की नॉर्मल क्वांटिटी में लिया जाए तो सभी पैकेट्स के ऊपर भी यही लिखा है कि इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। फिर भी मैं बार-बार ये बात बोल रहा हूं कि आप इसको अगर डॉक्टर को कंसल्ट करके लेंगे तो आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है। और अब आती है सबसे जरूरी चीज, इसको हम एक्सटर्नली अप्लाई कर रहे हैं तो एक ही चीज देखनी होती है कि क्या ये हमको कोई, अ, इससे एलर्जी तो नहीं हो रही, इन्फेक्शन तो लाल लाल तो नहीं हो रहा, रेडनेस तो नहीं आ रही, सिर्फ इतना। लेकिन इंटरनली किस किस इंसान को ये नहीं लेना होता उस केसेस में सबसे पहले तो जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको इसका उपयोग नहीं करना है। दूसरा, जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं, जो बच्चे को दूध पिला रही हैं, उनको भी इसका उपयोग नहीं करना है। जिनको एलर्जीज हैं, मैंने जैसे पहले भी बताया, तो इसको चेक कर लेना है कि आपको एलर्जी तो नहीं करता, या कई लोगों को पता होता है कि हमको हाइपर सेंसिटिविटी है या एलर्जिक रिएक्शंस हैं किसी चीज के, वो चेक कर लें, ये रेडनेस तो नहीं करता। चौथा जो है, किडनी की अगर किसी को प्रॉब्लम हो तो उसमें इसका उपयोग बिल्कुल नहीं करना। जिनको हाई बीपी है वो तो यूज कर सकते हैं इसको डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद, लेकिन जिनको लो बीपी है वो डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद भी इसको नहीं लेंगे। अगर कोई रिकमेंड करता है तो भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि इसको लेना है। और सबसे लास्ट में जिन लोगों को डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स हैं, यानी पेट में किसी भी तरह की दिक्कत है, तो ये जो Sphatika Bhasma है ये उसको एग्रीवेट कर देता है। अगर कोई पेट की दिक्कत है, यानी गैस्ट्रिक कोई प्रॉब्लम है, पेप्टिक अल्सर है या इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज है किसी को, तो अगर आपको ऐसी भी कोई कंडीशन आप फेस कर रहे हो तो भी आपको अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल से कंसल्ट जरूर करना है इस Sphatika Bhasma को लेने से पहले। जो लोग स्मोक करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, उनको जब भी आप Sphatika Bhasma का प्रयोग कर रहे हैं तो ये स्मोकिंग और अल्कोहल बिल्कुल नहीं लेना होता, बाहर का भारी खाना बिल्कुल नहीं खाना होता, घर का भी तला मला खाना नहीं खाना होता। जिनको हार्ट की ब्लॉकेज है उनको भी ये, जैसे बीपी, लो बीपी के पेशेंट को ये बिल्कुल भी नहीं लेना। वैसे हार्ट की ब्लॉकेज वाले लोगों को भी ये बिल्कुल भी नहीं लेना होता Sphatika Bhasma. बाकी सभी लोग इसको ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। आपका कफ है, आपका pneumonia है, 500 तरह की चीज़ें मैंने आपको बताई, उसके ऊपर ये काम करेगा। तो जल्दी से जल्दी अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से आप कंसल्ट कीजिए और कंसल्ट करके पूछिए कि ये कैसे मेरे लिए हेल्पफुल हो सकता है। और कई बार तो कई ग्रंथ में पढ़ता हूँ, जैसे अष्टांग हृदयम में बहुत ज़्यादा बात की जाती है कई ऐसी चीज़ों पर, कई ऐसे खनिज के बारे में जो बिल्कुल नेचुरल तरीके से हमारी बॉडी के ऊपर काम करते हैं। और मैंने इस वीडियो में ज़्यादा डिस्कस नहीं किया है, लेकिन कई जगह पर ऐसी रिसर्च भी चल रही है इस Sphatika Bhasma के ऊपर जो कि लोगों के ट्यूमर्स के ऊपर भी काम करता है। कई रिसर्च बहुत ज़्यादा लंबा समय ले लेती हैं, लेकिन एक्चुअल में ये बहुत सी चीज़ों के ऊपर बहुत पावरफुल औषधि है। उम्मीद करता हूँ मेरी इस जानकारी ने, इस वीडियो ने आपकी ज़िंदगी में थोड़ी सी वैल्यू ऐड की हो। अगर की हो तो इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करना, ताकि ये चीज़ें लोगों तक पहुँच सकें, एक अवेयरनेस आ सके कि कैसे हम नेचुरल चीज़ों को यूज़ करके अपने आप को स्वस्थ कर सकते हैं, हेल्दी कर सकते हैं और you know बड़े-बड़े खर्चों से बच सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को ब्यूटीफाई कर सकते हैं। आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरी हो, यही दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life. Be happy, be alive.